तो हेलो दोस्तों, आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज का जो ये वीडियो है उस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि ट्रेड कब और कैसे लेना चाहिए। तो ट्रेड के कुछ रूल है, उस रूल में मैं आज आपको सिखाऊंगा कि ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करके और कब कहाँ ट्रेड लिया जाता है। तो ये अगर आप सीख जाओगे अच्छे से तो आपको बहुत हेल्पफुल होगा और आप डेली प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। तो इस वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ कि जब ट्रेड हमें लेना होता है तो ट्रेंड में हमें देखना क्या होता है कि और आज का ट्रेंड क्या है। जैसे आज आपको ट्रेंड पता चल गया कि आज का ट्रेंड क्या है तो आप बहुत इजीली तरीके से आप ट्रेड कर पाओगे। जैसे यहां पर देखो मैं लिख के रखा हूं ट्रेंड, ठीक है, ये ट्रेंड है। तो आज का ट्रेंड है क्या, बुलिश ट्रेंड है या साइडवेज ट्रेंड है या बेरिश ट्रेंड है। जैसे ये सारी ट्रेड का ट्रेंड का पता चल गया, जैसे इसका आज पता चल गया हमें कि ट्रेंड क्या है, तो अगर ट्रेंड समझो बुलिश ट्रेंड है, अगर सपोज आज का जो ट्रेंड है वो बुलिश ट्रेंड है, तो बुलिश ट्रेंड में भी हमको ये देखना है कि प्राइस कहां पर है। अगर समझो प्राइस अपने नियर बाय सपोर्ट पे है तो वहां पर हम बुलिश का ट्रेड एक्टिवेट करेंगे और वहां पे हम प्रॉफिट कर लेंगे। और उसके बाद अगर हमें ट्रेंड पता चलता है कि साइडवेज है, ये देखो ये साइडवेज ट्रेंड हमें पता चल गया, तो साइडवेज ट्रेड में क्या करना होता है कि सिर्फ और सिर्फ ब्रेकआउट ट्रेड करना होता है। ब्रेकआउट ट्रेड कैसे करेंगे वो भी चीज मैं आपको बता दूंगा। फिर उसके बाद हमें पता चलता है कि आज का जो ट्रेंड है वो बेरिश ट्रेंड है, आज का जो बाजार है वो बेरिश ट्रेंड है। तो बेरिश ट्रेंड में हमें प्राइस जो है वो नियर बाय रेजिस्टेंस होना चाहिए, तब जाके वहां पे हम पुट का ट्रेड लेंगे और वहां पे हम प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे बाहर, वो प्रॉफिटेबल ट्रेड हम कर सकते हैं खुद को। तो पहले हमें ट्रेड करने के पहले हमें ट्रेंड पता करना होता है कि बाजार बुलिश ट्रेंड है, साइडवेज ट्रेंड है या फिर बेरिश ट्रेंड है। तो ये तीनों जब हमें पता चल जाता है तो उसके बाद करना क्या है। समझो अगर बाजार बुलिश ट्रेंड है तो आपको एक अच्छे से बना के दिखा देता हूं मैं। समझो बाजार बुलिश ट्रेंड है, बुलिश ट्रेंड में प्राइस जो है वो नियर बाय सपोर्ट है। अगर समझो मैं आपको एग्जांपल दूं, ये सपोर्ट बना रहा हूं मैं, ये सपोर्ट बन गया, बाजार ऊपर से आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रेड कब लेना है, बाजार ऊपर से तो सपोर्ट पे आ चुका है अपने, और जो है वो ट्रेंड वो बुलिश ट्रेंड है। तो बुलिश ट्रेंड में जैसे बाजार सपोर्ट पे आए तो यहाँ पर हमें डायरेक्ट ट्रेड नहीं लेना, लेना होता है, क्योंकि वो क्या होता है वो नीचे के तरफ जाएगा, नीचे के तरफ जाएगा, एसएल हिट कर देगा या फिर ब्रेक ट्रेड ब्रेक कितने बार तो फेक ब्रेकआउट दिखा के वो ऊपर आ जाता है, तो ये सारी चीजें होती है इसमें। तो यहाँ पर कभी भी डायरेक्ट सपोर्ट पे आ जाए तो यहाँ पे ट्रेड एक्टिवेट नहीं करना होता है, वेट करना होता है, कोई बुलिश साइन मिले यहाँ पर। जैसे मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर एक प्रॉपर बुलिश साइन मिलना चाहिए, यहाँ पर प्रॉपर बुलिश साइन मिला तो यहाँ पर हम ट्रेड एक्टिवेट करेंगे और उसके बाद ये बाजार हमें ऊपर तक का पूरा प्रॉफिट दे देगा। तो कभी भी याद रखना नियर बाय सपोर्ट पे आए और सपोर्ट पे आने के बाद यहाँ पे कोई ना कोई बुलिश साइन मिले और उस साइन को ट्रेड करके वहां पर हम ट्रेड एक्टिवेट करेंगे और अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर लेंगे। अब तीसरा कंडीशन आता है, सेकंड कंडीशन जो आता है वो साइडवेज कंडीशन है। साइडवेज कंडीशन में जो ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट में ट्रेड हम कैसे करेंगे वो आपको समझा देता हूँ। ब्रेकआउट ट्रेड समझो वो एक चैनल बना देता है। समझो इस चैनल के अंदर बाजार फंसा हुआ है, काफी देर से यहीं पे ट्रेड ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है। अब समझो जैसे ट्रेड ऊपर ब्रेकआउट दे दिया, तो जैसे ब्रेकआउट दिया वहां पे ट्रेड नहीं लेना हमें, यहाँ पर जैसे ब्रेकआउट देगा वहां पे वेट करना है, उसके बाद ये एक रिटेस्ट के लिए आएगा, उस चैनल को रिटेस्ट करेगा और जैसे रिटेस्ट किया और यहाँ पे हमें कोई अच्छा साइन मिले उसके बाद उस ट्रेड को एक्टिवेट कर देंगे, तो यहाँ पर हमारी जो विनिंग रेशो रहेगी वो 98% हो जाएगी। और बहुत रेयर केस में आपका एसएल हिट होगा, जो स्विंग वो होता है वो एसएल रख दिया जाएगा। सेम कंडीशन अगर नीचे के तरफ ब्रेकआउट मिले तो वो रिटेस्ट का वेट करने का, फिर यहाँ पे कोई एक अच्छा साइन मिल जाए उसका, या फिर डायरेक्ट भी आप ले सकते हो तो उसका विनिंग रेशियो एटी परसेंट निकल के आएगा। लेकिन कोई साइन मिल जाए ना अच्छा खासा तो वहां पर आपका एक बहुत बेहतरीन ट्रेड निकल के आएगा और वहां पे आपकी विनिंग रेशियो 98% हो जाएंगी। तो यहाँ पर आप समझ गए, पहले तो बुलिश ट्रेंड मालूम पड़े तो नियर बाय सपोर्ट आना चाहिए और उसके बाद यहाँ पर जैसे सपोर्ट पे है तो बुलिश साइन मिलेगा, उसके बाद वहां पर ट्रेड एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद अगर बाजार हमें मालूम पड़ता है ट्रेंड साइडवेज है तो साइडवेज ट्रेड में जब नियर बाय ब्रेकआउट हो, ब्रेकआउट के नजदीक हो, तो उसके बाद वहां पर वो रिटेस्ट का वेट करने का, रिटेस्ट के बाद वहां पर प्रॉपर रिटेस्ट लेने के बाद वहां पर ट्रेड एक्टिवेट करने का, चाहे वो ब्रेकआउट कॉल साइड हो चाहे वो ब्रेकआउट पुट साइड हो, तो वहां पर प्रॉपर एक हम ट्रेड एक्टिवेट करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आता है बेरिश ट्रेंड। अगर बेरिश ट्रेंड हमें पता चल जाए कि आज का ट्रेंड जो है वो बेरिश ट्रेंड है और बेरिश ट्रेंड में वहां पर हमें मालूम पड़ जाए कि आज बेरिश ट्रेंड में भी प्राइस नियर बाय रेजिस्टेंस है, सपोज ये रेजिस्टेंस है, नियर बाय रेजिस्टेंस है और ये बाजार रेजिस्टेंस पे ऐसे इर्द गिर्द नाच रहा है अच्छा खासा, और उसके बाद यहाँ पर कोई बेरिश सिग्नल दे दे, सुनना ध्यान को, बेरिश सिग्नल दे दे और उस सिग्नल पे जैसे यहाँ पर हम ट्रेड एक्टिवेट करेंगे वो हमारा एसएल बन जाएगा जो बेरिश सिग्नल रहेगा, और वहां से हम यहाँ तक का पूरा स्विंग जो रहेगा वहां तक का हम टारगेट एक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पे भी विनिंग रेशियो अच्छे खासे हो जाएंगे। अगर बाजार में सच में आपको टिकना है और लॉन्ग टर्म काम करना है, ये जो भी बातें मैं बता रहा हूँ वो बिगनर्स के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि जो प्रो ट्रेडर्स है वो हर एक अपने अपने स्ट्रेटेजी पे वर्क करते हैं। यहाँ पर जो बिगनर्स है उनको पहले ये सारी चीजें सीखना पड़ेगा, सपोर्ट रेजिस्टेंस और ब्रेकआउट trend कब किया जाता है, कैसे किया जाता है। तो पहले हमें कभी भी बाजार में याद रखना है, trend फाइंड करना है कि trend क्या है। उसके बाद जो तुम्हारा विनिंग रेशियो निकल के आएगा वो बहुत अच्छा निकल के आएगा। और देखो कभी भी ट्रेड करने के पहले रिस्क रिवॉर्ड क्या है वो मैनेज करने का, उसके बाद ही ट्रेड करने का, ठीक है। तो ये सारी बातें ध्यान में रखना, आप भी एक अच्छे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन के निकलोगे। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और अगर आप बिगनर हो तो मैं काफी सारे वीडियोस बिगनर्स के लिए ही बना रहा हूँ, लॉन्ग वीडियोस, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियोस को रेगुलर देखना। और कमेंट में अगर आपको कुछ बातें अच्छी लगी हो तो उसको, अ, लिख देना, उसको मैं मेंशन कर दूंगा ऊपर। और अगर आपको कोई अच्छे टॉपिक या फिर कोई भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो मुझे वो भी कमेंट कर देना, मैं उस टॉपिक पे भी वीडियोस बना दूंगा। Thank you so much guys.